जय हिंद, जय भारत। मैं सूबेदार मेजर ऑनरी लेफ्टिनेंट पवन कुमार। मैंने 1 जून 1990 को इंडियन आर्मी की पंजाब रेजिमेंट में ज्वाइनिंग की थी। मैं फर्स्टली जो भर्ती है, इनरोलमेंट मेरा पंजाब रेजिमेंट सेंटर रामगढ़ में हुआ था। वहीं पर मैंने नाइन मंथ की ट्रेनिंग की और उसके बाद 17 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को मैंने कसम खाकर मैं इंडियन आर्मी का सोल्जर बना। उसके बाद एक साल के बाद मेरी जो फर्स्ट पोस्टिंग थी वो अरुणाचल प्रदेश के किबिथू जगह में हुई, जो कि चाइना बॉर्डर पर है। एक साल का टर्नओवर वहाँ लगाने के बाद फिर मैं एक साल नागालैंड में रहा, जो कि बर्मा का बॉर्डर है, और वहाँ से मैं अपनी यूनिट के साथ फिरोजपुर कैंट पंजाब में पोस्टिंग आया। 1994 में पंजाब रेजिमेंट की 13 पंजाब यूनिट फिरोजपुर में आई। वहीं पर मैंने फर्स्ट प्रमोशन हासिल किया लांस नायक का, जो कि लांस नायक फर्स्ट प्रमोशन होता है, वो मैंने वहाँ पर हासिल किया। और फिरोजपुर में ही 1994 को मेरी शादी हुई, जो कि 10 दिसंबर 94 को हुई थी। और 10 दिसंबर 95 में मेरे घर में एक लड़की ने जन्म लिया और 96 को मैं वहाँ पर फर्स्ट प्रमोशन लेकर लांस नायक बना। उसके बाद 96 एंड में हमारी यूनिट सीआई ऑपरेशन के लिए जम्मू एंड कश्मीर में गई, जो कि अनंतनाग के पास अवंतीपुर। अवंतीपुर में फर्स्ट हमारी यूनिट पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में डिप्लॉय हुई। वहाँ पर इंसर्जेंसी के ख़िलाफ़ जो सबसे बड़ा ऑपरेशन हमने लड़ा उसका नाम था आहागाम ऑपरेशन, जिसके बीच में हमने चार दिन तक मिलिटेंटों के साथ लड़ते हुए 11 मिलिटेंटों को मार गिराया। उसके बाद 98 में मेरी यूनिट गुरेज सेक्टर में चली गई और एक साल का टर्नओवर वहाँ लगाने के बाद जब पोस्टिंग आने वाली थी तब ऑपरेशन विजय, जो कि कारगिल में हुआ, वो स्टार्ट हो गया 99 में। उस ऑपरेशन में मेरी यूनिट ने और हमने भाग लिया। हमने मश्को घाटी को एक तरफ से सिक्योर किया था और उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन सप्लाई था उसको कट ऑफ किया था, जिसकी वजह से उनका एडमिनिस्ट्रेशन ना होने की वजह से हमारी सेना ने बाद में कारगिल ऑपरेशन पर जीत हासिल की। 2001 में मेरी यूनिट वापस हैदराबाद में आ गई और हैदराबाद में एक साल का टर्नओवर लगाने के बाद राजस्थान में डिप्लॉय हुए और वहां से वापस हैदराबाद में आने के बाद मेरी पलटन 2003 में वहां से ग्लेशियर के लिए चली गई। सेकंड ग्लेशियर में मैं वहां ज्वाला कम्प्लेक्स में ऋषि पोस्ट के ऊपर रहा, जिसकी हाइट तकरीबन 21,000 फीट है और वहाँ का टेम्परेचर सर्दियों में तकरीबन माइनस फोर्टी डिग्री तक चला जाता है। वहाँ पर तीन महीने का टर्नओवर लगाने के बाद मैं जब नीचे उतरा और नीचे उतरने के बाद फिर मैं वहाँ से सेक्शन कमांडर कोर्स करने के लिए मध्य प्रदेश मऊ में गया। वहाँ पर मैंने सेक्शन कमांडर कोर्स किया और उस कोर्स में मैंने ए एक्स आई ग्रेडिंग हासिल किया। वहाँ से कोर्स करने के बाद वापस आने पर मैं वहाँ से 2005 में इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून में ऑफिसर्स ट्रेनिंग विंग में इंस्ट्रक्टर का काम किया। साढ़े तीन साल का टर्नओवर वहाँ लगाने के बाद 2008 में मैं वहाँ से वापस अपनी यूनिट में आया। तब मेरी यूनिट डेरा बाबा नानक गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट के बीच में बॉर्डर पर लगी हुई थी और उसके बाद 2008 में ही मैं दोबारा प्लाटून कमांडर कोर्स के लिए बेलगांव में गया। वहाँ पर प्लाटून कमांडर कोर्स करते हुए भी मैंने ए आई ग्रेडिंग हासिल किया और वहाँ से ग्रेडिंग हासिल करने के बाद बाद में मैंने अपनी पलटन के बीच में बहुत सारे कार्डर्स, बहुत सारी क्लासेस और इसके अलावा बहुत सारे डिबेट्स ये किए और 2012 में मैं सूबेदार बन गया। सूबेदार बनने के बाद हमारी यूनिट की पोस्टिंग सिक्किम की आई, जो कि सुपर ग्लेशियर माना जाता है। वहाँ पर भी मेरे को जो पोस्ट मिली वो एक व्यू पॉइंट था। यहाँ पर हर कोई वीआईपी आता था और वहाँ पर उनको ब्रीफिंग देनी पड़ती थी कि आगे के इलाके में क्या है। वहाँ पर मैंने आर्मी कमांडर तक इंग्लिश में ब्रीफिंग किया और वहाँ पर मुझे आर्मी कमांडर की तरफ से कमेंडेशन कार्ड दिया गया, जो कि एक बहुत ही आला दर्जे का सम्मान माना जाता है। वहाँ से डेढ़ साल का टर्नओवर लगाने के बाद मेरी पोस्टिंग जो है मध्य प्रदेश के उज्जैन में हुई, जहाँ महाकाल की नगरी माना जाता है। वहाँ पर मैं तीन साल का टर्नओवर लगाने के बाद अपने regiment centre, Punjab regiment centre Ramgarh में गया। तकरीबन नौ महीने का टर्नओवर वहाँ लगाने के बाद ट्रेनिंग बटालियन में फिर मैं सूबेदार मेजर बन गया और 17 नवंबर 2017 को मैं सूबेदार मेजर बनकर पश्चिम बंगाल में कृष्णा नगर जगह में 14 बंगाल एनसीसी में पोस्टेड हुआ और वहाँ पर मैंने जाके चार साल का टर्नओवर लगाया और वहीं पर 15 अगस्त 2021 को मैं ऑनरी बना और 30 नवंबर 2021 को मैं अपना सर्विस का 31 साल 6 महीने का टर्नओवर पूरा करके रिटायरमेंट लेकर अपने घर में सकुशल आया हूँ। जय हिंद, जय भारत।